आपको भी प्रॉब्लम आ रहा है OBS से पीपीटी को रिकॉर्ड करने में, तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए है। तो दोस्तों इस वीडियो पे लास्ट तक बने रहिए, देखते रहिए और सीखते रहिए। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, मेरा नाम है राजीव और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल EdTech Mitra. तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हम लोग OBS को ओपन करेंगे। हमारा OBS open हो चुका है और हमने जो है पहले से एक सीन क्रिएट करके रखा है। दोस्तों सबसे पहले तो आप यहाँ से प्लस आइकन पे क्लिक करके एक न्यू सीन क्रिएट कर लेंगे, ठीक है। जब आप फर्स्ट टाइम OBS को ओपन करते हैं तो ऐसा ही दिखता है, या जब आप न्यू सीन यहाँ पे लेते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आता है। तो सबसे पहले दोस्तों इसमें कुछ सेटिंग कर लीजिए, ठीक है। आपको क्या करना है, सेटिंग के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों सबसे पहले आपको आउटपुट में जाना है, ठीक है। आउटपुट में जाने के बाद दोस्तों यहाँ सिंपल रखेंगे और यहाँ पे दोस्तों आप video bit rate, video bit rate दोस्तों आप पंद्रह हज़ार के बी पी एस कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों इनकोडर में आप इन दोनों में से कोई भी रख सकते हैं। मैंने यहाँ पे हार्डवेयर रखा है। ऑडियो बिट रेट दोस्तों आप वन सिक्सटी रखिए, ठीक। उसके बाद दोस्तों रिकॉर्डिंग पाथ जो भी है बाय डिफ़ॉल्ट वो रहने दीजिए, इधर आपको कुछ भी नहीं करना है। रिकॉर्डिंग फॉर्मेट दोस्तों आपको एम के भी रखना है और इधर आपको कुछ भी नहीं करना है। उसके बाद दोस्तों आप आ जाइए वीडियो में, ठीक है, वीडियो में आ जाइए, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों हमने नाइन्टी ट्वेंटी इंटू टेन एट्टी रखा है, ठीक है। जो दोस्तों आप इनपुट में रखते हैं वही दोस्तों आपको आउटपुट में भी रखना है। दोनों में दोस्तों आपको अलग अलग नहीं रखना है, दोनों में दोस्तों बराबर रखना है, ठीक है। इतना कर देना है और उसके बाद दोस्तों आपको अप्लाई करके ओके कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको ऑडियो सेटिंग में क्या क्या सेटिंग करनी है, तो दोस्तों इसमें देखिए एक होता है डेस्कटॉप ऑडियो, दूसरा होता है माइक ऑडियो। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है माइक ऑडियो और यहाँ पे लिखा हुआ है डेस्कटॉप ऑडियो। अब दोस्तों आप चाहे तो डेस्कटॉप ऑडियो को म्यूट भी कर सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों आप यहाँ से जो है डेस्कटॉप ऑडियो को यहाँ क्लिक करके म्यूट भी कर सकते हैं। डेस्कटॉप ऑडियो को म्यूट करने से फ़ायदा ये होगा कि अगर आपके डेस्कटॉप से कोई सनसनाहट, झरझराहट ऐसी कोई आवाज़ आ रही होगी तो वो आपके वीडियो में रिकॉर्ड नहीं होगा, ठीक है। तो दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ से डेस्कटॉप ऑडियो को म्यूट कर देना है। अब दोस्तों आपके सामने बचता है ओनली वन ऑडियो सोर्स, ठीक है, सिर्फ एक ऑडियो सोर्स बचता है और ये है माइक का ऑडियो सोर्स। तो दोस्तों आप यहाँ पे आप अपनी माइक को सेलेक्ट करेंगे, आप यहाँ क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको प्रॉपर्टीज़ में जाना है और उसके बाद दोस्तों आप जो भी माइक यूज करते हैं, ठीक है, जैसे मैं वेबकैम जैसे कि दोस्तों मैं लॉजिटेक का एच डी वेबकैम सी तीन सौ दस यूज करता हूँ, इसी से मैं ऑडियो रिकॉर्ड करता हूँ, तो ये वाला मैं माइक सेलेक्ट कर लूँगा। अगर दोस्तों आपने बोया माइक लगाया है तो आपके बोया माइक का जो नाम है वो आप यहाँ सेलेक्ट करेंगे और ओके कर देंगे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, वापस से इस आइकन पे क्लिक करना है, ठीक है, इस ऑडियो गियर पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे आ जाना है एडवांस ऑडियो प्रॉपर्टीज़, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे वॉल्यूम परसेंटेज पे चेक टिक लगा देनी है। तो यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे हंड्रेड परसेंट हंड्रेड परसेंट लिखा हुआ आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों ये दोनों चीज़ें ऑफ रहना चाहिए, ये जो है ऑफ रहना चाहिए, ये भी ऑफ रहना चाहिए और यहाँ पे दोस्तों इन सभी में चेक टिक लगा हुआ होना चाहिए। इतना कर देंगे, इसे क्लोज कर देंगे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों वापस आपको इसी गियर पे क्लिक करना है और उसके बाद दोस्तों आपको फिल्टर पे आना है। फिल्टर पे आने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ प्लस आइकन पे क्लिक करके दो तीन फिल्टर लगा देना है। पहला दोस्तों आपको नॉइस गेट फिल्टर लगा देना है, दूसरा दोस्तों आपको कंप्रेसर लगा देना है और उसके बाद आपको इसे क्लोज कर देना है, ठीक है। इतना ही दोस्तों आपको करना है। तो दोस्तों अब हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले तो पीपीटी को ओपन करेंगे। तो दोस्तों हमारा पीपीटी बनके रेडी हो गया है। अब दोस्तों हमने पीपीटी को ओपन कर लिया है। अब दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से पीपीटी को प्ले करेंगे, ठीक है। यहाँ से हम लोग पीपीटी को प्ले करेंगे इस तरह से और उसके बाद दोस्तों हम लोग फिर से जो है विंडो की प्रेस करेंगे तो यहाँ पे ये जो है टास्कबार आ जाएगा और यहाँ पे ओबीएस दिखने लग जाएगा। फिर यहाँ क्लिक करते हैं तो दोस्तों आप यहाँ पे सबसे पहले इस तरह से स्लाइड शो कर लेंगे। जैसे हमने यहाँ पे स्लाइड शो कर लिया है तो इस तरह से सबसे पहले आप स्लाइड शो कर लेंगे। फिर दोस्तों आप विंडो की प्रेस करके आप ओबीएस में आएंगे और उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे प्लस आइकन पे क्लिक करना है और यहाँ से दोस्तों आप विंडो कैप्चर ऐड करा लेंगे, ठीक है। विंडो कैप्चर ऐड कराएंगे और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको जो सोर्स ऐड करना है वो करना है PowerPoint स्लाइड शो, ठीक है, PowerPoint स्लाइड शो। और यहाँ पे दोस्तों ये देखिए कैप्चर मेथड क्या है, ऑटोमेटिक है, ठीक है। यहाँ पे PowerPoint स्लाइड शो यहाँ पे शो कर रहा है, ये तो सही है, लेकिन यहाँ पे क्या है, कैप्चर मेथड ऑटोमेटिक है। तो दोस्तों हम लोग यहाँ पे करेंगे विंडो टेन, ठीक है, विंडो टेन ये वाला ऑप्शन। तो देखिए यहाँ पे जो है हमारा विंडो कैप्चर आ गया है और उसके बाद हम लोग ओके कर देंगे। तो इस तरह से दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, PowerPoint प्रेजेंटेशन यहाँ पे लगा लेनी है और then दोस्तों आपको यहाँ से इसे लॉक कर देना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से रिकॉर्डिंग ऑन कर देंगे, ठीक है। जैसे दोस्तों हम लोग यहाँ रिकॉर्डिंग ऑन करेंगे तो हमारा पीपीटी रिकॉर्ड होना स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों इसे मिनिमाइज कर देंगे और उसके बाद दोस्तों अब हम लोग जो है क्या करेंगे, यहाँ जो है माउस को स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे इस तरह से अब दोस्तों आप यहाँ पे क्लिक करके जो है पीपीटी को प्ले करना शुरू कीजिए और आप पढ़ाना शुरू कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आप पीपीटी के ऊपर पढ़ाएंगे, ठीक है। यहाँ पे जो है सवाल आएगा आपका, पीपीटी जैसा भी आपने पीपीटी बनाया है उस तरह से चीज़ें यहाँ पे प्रेजेंट होगा, उस तरह से चीज़ें यहाँ पे शो होगा। उसके बाद दोस्तों आपको ऑप्शन शो कराना है, तो आप ऑप्शन शो कराने के लिए दोस्तों आप यहाँ पीपीटी के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये ए ऑप्शन आ जाएगा। फिर दोस्तों आप पीपीटी के ऊपर क्लिक करेंगे तो बी ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे क्लिक करके चीज़ों को शो नहीं कराना है तो आप स्पेस की प्रेस कर सकते हैं। फिर दोस्तों हम स्पेस की प्रेस करेंगे तो यहाँ पे इस तरह से सभी चीज़ें आएगा, ठीक है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा सवाल भी आ गया है और ऑप्शन भी आ गया है और हमारा टाइमर भी प्ले हो गया है। अब दोस्तों हम लोग अब दोस्तों हमें यहाँ पे आंसर शो कराना है, तो आंसर शो कराने के लिए दोस्तों हम लोग यहाँ स्लाइड के ऊपर क्लिक करेंगे तो जो भी सही आंसर है वो यहाँ पे हाईलाइट हो जाएगा और फिर दोस्तों इसका जो भी एक्सप्लेनेशन है वो सारी चीज़ें यहाँ पे शो हो जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों आप जो है पीपीटी को यानी कि स्लाइड को प्ले करेंगे और इस तरह से दोस्तों आप ओबीएस की मदद से जो है इसे रिकॉर्ड करेंगे। इधर दोस्तों हम लोग जो भी चीज़ें कर रहे हैं, जो भी चीज़ें पढ़ा रहे हैं, जो भी चीज़ें बोल रहे हैं, वो सारी चीज़ें दोस्तों ओबीएस हमारा रिकॉर्ड कर रहा है। फिर दोस्तों हमें नेक्स्ट स्लाइड में जाना है, यानी कि नेक्स्ट सवाल में जाना है। तो दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, स्लाइड के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमारा दूसरा सवाल आएगा। इस तरह से हम सवाल को पढ़ेंगे, इसे एक्सप्लेन करेंगे। अगर दोस्तों आपको पीपीटी के ऊपर कुछ लिखना है तो आप कंट्रोल के साथ पी दबाएंगे तो यहाँ पे माउस जो है पेन बन जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे ग्राफिक पेन टैबलेट की मदद से दोस्तों आप जो भी लिखना चाहें आप लिख सकते हैं और जो भी चीज़ें दोस्तों आप यहाँ पे एक्सप्लेन करना चाहें आप एक्सप्लेन कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपको इसे इरेज करना है तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे ई प्रेस करेंगे तो यहाँ पे सभी चीज़ें इरेज हो जाएगी। इस तरह से पढ़ाया हुआ हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप इसे क्लोज कर देंगे, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों आप ओबीएस में आएंगे और यहाँ से दोस्तों आप रिकॉर्डिंग स्टॉप कर देंगे। तो इस तरह से दोस्तों आपका जो है वीडियो बन के रेडी हो गया है। अगर आपको देखना है कि आपका वीडियो कैसा बना है, कैसा रिकॉर्ड हुआ है, तो आपको क्या करना है, फाइल पे क्लिक करना है, शो रिकॉर्डिंग के ऊपर क्लिक करना है। तो दोस्तों आप यहाँ देखेंगे कि आपका यहाँ पे जो है वीडियो रिकॉर्ड होकर के यहाँ पे सेव हो गया है, ठीक है। लेकिन लेकिन अभी दोस्तों ये जो वीडियो है आपका ये एम के we format में है, ठीक है। लेकिन इसको आपको क्या करना होगा, एम पी फोर फॉर्मेट में कन्वर्ट करना होगा। जब तक दोस्तों आप इसे एम पी फोर फॉर्मेट में कन्वर्ट नहीं करेंगे तब तक दोस्तों आप ना ही इसे एडिट कर सकते हैं, ना ही दोस्तों आप इसे यूट्यूब पे अपलोड कर सकते हैं। तो ये हम कैसे करेंगे, तो दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, ओबीएस में आएंगे और उसके बाद दोस्तों हम लोग फाइल पे क्लिक करेंगे और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन दिया गया है रिमूक्स, ठीक है, रिमूक्स रिकॉर्डिंग पे क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों हम लोग उस फोल्डर में जाएंगे जहाँ हमारा वीडियो रिकॉर्ड होकर के सेव हुआ है। तो दोस्तों आपका वीडियो जो है यहाँ पे वीडियो फोल्डर में आपका वीडियो दोस्तों वीडियो फोल्डर में सेव हुआ होगा तो आप यहाँ वीडियो फोल्डर में जाएंगे। उसके बाद दोस्तों आप उस फाइल को यानी उस वीडियो को सेलेक्ट करेंगे। अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये यहाँ पे जो है MKV video file, ठीक है, यानी कि अभी ये जो वीडियो है हमारा MKV file format में रिकॉर्ड हुआ है। तो अब हम लोग इसे सेलेक्ट करेंगे और ओपन कर देंगे। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे रिमूक्स दिखेगा, आपको रिमूक्स पे क्लिक कर देना है और इतना करते ही दोस्तों ये जो आपका MKV file format था ये आपका MP4 file format में कन्वर्ट हो गया है, ठीक है। यानी कि दोस्तों छोटा सा प्रोसेस यहाँ पे आपको करना पड़ता है ताकि ये MKV file format से MP4 file format में कन्वर्ट हो जाए। उसके बाद दोस्तों आपको वापस से यहाँ पे फाइल टैब पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको दोस्तों शो रिकॉर्डिंग पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे देखेंगे कि अभी हमारा जो वीडियो रिकॉर्ड हुआ था वो MKV file format में था और अभी आप उसके बाद दोस्तों यहाँ पे दूसरा फाइल फॉर्मेट देख सकते हैं जो कि MP4 file format है और इसे दोस्तों अब हम लोग जो है यूट्यूब पे अपलोड कर सकते हैं, या तो दोस्तों अगर इसे हम एडिट करना चाहें तो एडिट भी कर सकते हैं। अब दोस्तों मैं आपको जो है इसका चलिए अब दोस्तों मैं आपको इसकी क्वालिटी दिखाता हूँ। रिकॉर्डिंग ऑन करेंगे तो हमारा पीपीटी रिकॉर्ड होना स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों इसे मिनिमाइज कर देंगे। अब दोस्तों आप यहाँ पे क्लिक करके जो है पीपीटी को प्ले करना शुरू कीजिए और आप पढ़ाना शुरू कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आप पीपीटी के ऊपर पढ़ाएंगे, ठीक है। यहाँ पे जो है सवाल आएगा आपका, पीपीटी जैसा भी आपने पीपीटी बनाया है उस तरह से चीज़ें यहाँ पे प्रेजेंट होगा, उस तरह से चीज़ें यहाँ पे शो होगा। उसके बाद दोस्तों आपको ऑप्शन शो कराना है तो आप ऑप्शन शो कराने के लिए दोस्तों आप यहाँ पीपीटी के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये ए ऑप्शन आ जाएगा। फिर दोस्तों आप पीपीटी के ऊपर क्लिक करेंगे तो बी ऑप्शन आ जाएगा। अगर दोस्तों आपको यहाँ पे क्लिक करके चीज़ों को शो नहीं कराना है तो आप स्पेस की प्रेस कर सकते हैं। फिर दोस्तों हम स्पेस की प्रेस करेंगे तो यहाँ पे इस तरह से सभी चीज़ें आएगा, ठीक है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा सवाल भी आ गया है और ऑप्शन भी आ गया है और हमारा टाइमर भी प्ले हो गया है। अब दोस्तों हम लोग अब दोस्तों हमें यहाँ पे आंसर शो कराना है तो आंसर शो कराने के लिए दोस्तों हम लोग यहाँ स्लाइड के ऊपर क्लिक करेंगे तो जो भी सही आंसर है वो यहाँ पे हाईलाइट हो जाएगा और फिर दोस्तों इसका जो भी एक्सप्लेनेशन है वो सारी चीज़ें यहाँ पे शो हो जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों आप जो है पीपीटी को यानी कि स्लाइड को प्ले करेंगे और इस तरह से दोस्तों आप ओबीएस की मदद से जो है इसे रिकॉर्ड करेंगे। इधर इधर दोस्तों हम लोग जो भी चीज़ें कर रहे हैं, जो भी चीज़ें पढ़ा रहे हैं, जो भी चीज़ें बोल रहे हैं, वो सारी चीज़ें दोस्तों ओबीएस हमारा रिकॉर्ड कर रहा है। फिर दोस्तों हमें नेक्स्ट स्लाइड में जाना है यानी कि नेक्स्ट सवाल में जाना है तो दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, स्लाइड के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमारा दूसरा सवाल आएगा।
इस तरह से हम सवाल को पढ़ेंगे, इसे एक्सप्लेन करेंगे। अगर दोस्तों आपको पीपीटी के ऊपर कुछ लिखना है तो आप कंट्रोल के साथ पी दबाएंगे तो यहाँ पे माउस जो है पेन बन जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे ग्राफिक पेन टैबलेट की मदद से दोस्तों आप जो भी लिखना चाहें आप लिख सकते हैं और जो भी चीज़ें दोस्तों आप यहाँ पे एक्सप्लेन करना चाहें आप एक्सप्लेन कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपको इसे इरेज करना है तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे ई प्रेस करेंगे तो यहाँ पे सभी चीज़ें इरेज हो जाएगी। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि इसमें ना ही कोई डिले आपको दिखाई दे रहा है, ना ही यहाँ पे जो है कहीं पे कुछ भी प्रॉब्लम आ रहा है। ऑडियो क्वालिटी भी दोस्तों जहाँ तक आपने देखा होगा कि बहुत ही अच्छा आ रहा है, बिल्कुल क्लियर ऑडियो क्वालिटी आ रहा है। तो दोस्तों इस तरह से अगर आप ओबीएस में सेटिंग करते हैं और इस तरह से अगर आप ओबीएस की मदद से पीपीटी को रिकॉर्ड करेंगे हैं तो दोस्तों आपका जो है वीडियो बहुत ही अच्छे से रिकॉर्ड होगा, कहीं पे आपको लैग देखने को नहीं मिलेगा, ना ही दोस्तों आपको जो है कोई प्रॉब्लम देखने को मिलेगा। दोस्तों इसमें जो ज़रूरी सेटिंग है वो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया है कि किस तरह से आपको सेटिंग करनी है। काफ़ी लोग कहते हैं कि सर जब हम पीपीटी के ऊपर लिखते हैं तो लिखते वक्त यहाँ पे जो है काफ़ी डिले दिखाई देता है। आप यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि मैंने भी लिखा है, यहाँ पे कोई डिले देखने को नहीं मिल रहा है। और यहाँ पे दोस्तों मैं वॉइस
फिर दोस्तों आपको नेक्स्ट स्लाइड में जाना है। तो दोस्तों।
तो दोस्तों आपने देखा कि हमारी जो वीडियो है वो कितने अच्छी क्वालिटी में रिकॉर्ड हुआ है और ये सारी चीज़ें दोस्तों हमने ओबीएस से रिकॉर्ड किया है। तो दोस्तों आपको हमेशा ध्यान रखना है कि ओबीएस की जो बेसिक सेटिंग होती है, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया है, उसकी सेटिंग दोस्तों आपको प्रॉपर ढंग से कर लेनी है, ठीक है। पहला मैंने आपको क्या बताया कि आपको सेटिंग में जाना है, हो सके तो दोस्तों आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है। सबसे पहले आपको क्या करना है, आउटपुट में जाना है, आउटपुट मोड सिंपल रखेंगे और वीडियो बिटरेट पंद्रह हज़ार के बी पी एस रखेंगे। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे इनकोडर हार्डवेयर सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। अगर आप अगर आपके लैपटॉप या पीसी में ग्राफिक कार्ड नहीं है तो आप यहाँ से हार्डवेयर सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे फाइल फॉर्मेट एमकेवी रखना है, ठीक है। बाकी आप यहाँ पे दोस्तों recording quality high quality medium file size रखेंगे, ठीक है। बाकी इस तरह से ये सारी चीज़ें रखेंगे। और दूसरा दोस्तों आपको क्या करना है, वीडियो में आना है और यहाँ पे दोस्तों आपको ninety twenty into ten eighty, हाँ इनपुट में भी दोस्तों आपको ninety twenty into ten eighty और आउटपुट में भी दोस्तों सेम वही रखना है, यानी कि ninety twenty into ten eighty और फ्रेम रेट दोस्तों आपको थर्टी रख लेना है, ठीक है। ये सारी चीज़ें आप रखेंगे तो दोस्तों कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। बाकी दोस्तों आपको ऑडियो सेटिंग में मैंने आपको बता ही दिया है कि यहाँ आप प्लस यहाँ पे आपको गियर पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पे दोस्तों एडवांस सेटिंग में जाना है और यहाँ पे दोस्तों आपको वॉल्यूम परसेंटेज के ऊपर चेक टिक लगा देनी है।
और उसके बाद दोस्तों इन सभी में चेक टिक लगा देनी है। और यहाँ पे दोस्तों ऑडियो मॉनिटरिंग को दोस्तों आपको क्या करना है, ऑफ रखना है। अगर दोस्तों आप इतना सेटिंग करने के बाद अगर आप OBS से अपना पीपीटी रिकॉर्ड करते हैं तो दोस्तों आप बहुत ही अच्छी क्वालिटी में और बहुत ही अच्छे से आप पीपीटी को रिकॉर्ड कर पाएंगे।